नमस्कार, राम राम। मैं सुनीता आप सबका स्वागत करती हूँ मेरे SHAHI PHODNI किचन में। बहुत दिनों के बाद मैं आज डिश बना रही हूँ लहसुनी पालक। लहसुनी पालक बिल्कुल होटल के जैसा टेस्ट बन जाता है अपने घर में। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ आप मेरी रेसिपी आपके फ्रेंड, रिलेटिव्स के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आइए शुरू करते हैं लहसुनी पालक। इसके लिए हमें चाहिए, मैंने यहाँ 200 ग्राम पालक साफ धो के लिया है। ये है 15-20 लहसुन की कलियाँ अच्छे से बारीक कट करके लिया है। ये है एक टमाटो का प्यूरे बनाया है। ये है दो प्याज बारीक कट किया हुआ, दो हरी मिर्च कट की हुई, तीन हरी मिर्च मिक्सर में निकाला है बारीक किया हुआ। ये है तेल, गरम मसाला, जीरा राई, हल्दी, नमक, धना जीरा पाउडर, बेसन और थोड़ी सी शक्कर। एक बर्तन में थोड़ा सा ज़्यादा पानी रखिए, उसमें डालिए थोड़ा सा सोडा। सोडा इसलिए कि पालक का कलर चेंज ना हो। पानी बॉईल होना शुरू होने के बाद में इसमें डालिए पालक। सिर्फ तीन से चार मिनट ही पालक को हमें पानी में रखना है, गैस चालू ही रखना है, मीडियम कीजिए गैस को। और एक साइड में हमें लेना है आइस कोल्ड वाटर। ये मैंने लिया यहाँ पे आइस कोल्ड वाटर है, एकदम फ्रिज का पानी निकाला हुआ। अब इसमें हम ये पालक निकाल के डायरेक्ट इसमें डाल देते हैं पानी में, ठंडे पानी में डालना है। गर्म पानी से निकाल के तुरंत हमें इसे ठंडे पानी में डाल देना है। इस तरह से मैं पूरा पालक इसमें डाल देती हूँ। पालक बॉईल होने के बाद थोड़ा सा काला दिखता है, पर अगर आप ठंडे पानी में रखेंगे तो वो काला नहीं दिखेगा, वो हरा का हरा ही दिखेगा। पाँच मिनट के बाद इसे निकाल दीजिए ठंडा पानी से पालक को। हमें इसे रफली चॉप करना है। थोड़ा सा पालक को साइड में रखिए। ये थोड़ा सा पालक हमने रखा है, वो बाद में डालेंगे। और बाकी के पालक को हमें मिक्सी से निकालना है। इसका हमें प्यूरे बनाना है। अगर आपको चाहिए तो आप थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर सकते हो। ज़्यादा पालक को हमको मिक्सी से निकालना है और बहुत थोड़ा सा पालक हमको रख के उसको चॉप करके लेना है। अब एक कढ़ाई रखिए, कढ़ाई में डालिए तेल। अब जो भी तेल खाते हो वो तेल डालिए। इसमें तेल गर्म होने के बाद डालते हैं जीरा राई एक चम्मच। अब डालते हैं थोड़ी सी हींग। हींग के बाद डालते हैं जो दो प्याज हमने कट करके रखे थे अच्छे से बारीक, वो प्याज को थोड़ा सा भूनना है।
प्याज थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट होने के बाद इसमें डालते हैं जो हमने लहसुन कट करके रखा था, उसमें से आधा लहसुन अब डाल देते हैं इसमें। अच्छे से लहसुन को तेल में भुनना है हमें। लहसुन और प्याज भुनने के बाद में थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट होने के बाद में, उसका कलर चेंज होने के बाद में इसमें डालते हैं जो एक टमाटो हमने मिक्सर से निकाला था, प्यूरे बना गया था, वो डाल देते हैं इसमें। प्याज, टमाटर, लहसुन पकने के बाद में उसमें डाल देते हैं हरी मिर्च। हरी मिर्च डालने के बाद एक 10-20 सेकंड इसको अच्छे से पकने दीजिए। अब डालते हैं इसमें हल्दी एक चम्मच, ये है धना जीरा पाउडर दो चम्मच, ये है नमक स्वादानुसार। मसाले को अच्छे से मिक्स कीजिए। इस मसाले को एक 10-20 सेकंड पकने दीजिए। उसके बाद में डाली एक से डेढ़ चम्मच बेसन। बस इतना ही बेसन डालना है, ज़्यादा बेसन डालना नहीं है। बेसन हमें बाइंडिंग के लिए डालना है। ये सारे मसाले को बाइंड करता है अच्छे से और मिक्स हो जाता है। थोड़ा सा गाढ़ापन लाता है पालक को, इसलिए हमें एक से डेढ़ चम्मच बेसन डालना है।
बेसन को थोड़ा सा पकने दीजिए, बाद में ही दूसरी सामग्री डालते हैं।
ये डाला मैंने पालक प्यूरे जो हमने बनाया था अभी। अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। थोड़ा सा पानी इसमें डाल देते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद में इसमें डालते हैं जो पालक हमने थोड़ा बचा के रखा था और कट करके रखा था। थोड़ा सा और पानी डाल दिया मैंने। ये है गरम मसाला, एक से डेढ़ चम्मच गरम मसाला डाला है। ये मैंने डाला है एवरेस्ट का, आपके पास जो भी है आप वो डाल सकते हो। ये है शक्कर, एक से डेढ़ चम्मच मैंने शक्कर डाली है। अगर आपको मीठा पसंद नहीं है तो आप मत डालें। ये देखिए इतना गाढ़ा होने के बाद पाँच सात मिनट पकने के बाद बंद कर दीजिए और साइड में एक कढ़ाई रखिए। कढ़ाई में डालिए तेल। तेल गर्म होने के बाद इसमें डालते हैं हम लहसुन, जो बारीक बारीक कट करके हमने बचा हुआ रखा था साइड में निकाल के। लहसुन को थोड़ा सा पकने देते हैं। लहसुन पकने के बाद में इसमें डालते हैं हरी मिर्ची। हरी मिर्च और लहसुन का पूरा कलर चेंज होने के बाद में गैस ऑफ कर दीजिए और ये डाल दीजिए इस लहसुनी पालक के ऊपर। ये हमारा रेडी हो गया लहसुनी पालक। लंच डिनर मेहमान के लिए आप ये बना के दीजिए, बहुत खुश हो जाएंगे। आपको मेरी रेसिपी कैसे लगती है ज़रूर बताना। मेरी रेसिपी देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।